हेलो बच्चों, वेलकम बैक। आप सभी का स्वागत है jeemains में। आज हम लोग ये क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जिसमें इसको इंटीग्रेट करना है, integration of root under a square plus x square. ये डाउट है, ये स्टूडेंट के डाउट्स हैं, तो मैं इसको थोड़ा सा सॉल्व कर देता हूँ फटाफट तीन मिनट में। आसान सा ही क्वेश्चन है ये। इस तरह के क्वेश्चन में क्या करना रहता है बच्चों, इसमें तीन चार स्टेप होते हैं जो आपको देखना रहता है। पहला, या तो आप इस चीज़ को ब्रेक कर सको इंटीग्रेंड को जो एग्जिस्टिंग फार्मूला है उसमें, ठीक है। या फिर दूसरा तरीका ये हो सकता है कि जो इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स होता है you into we, इसमें यू और वी इस तरह से आप सेलेक्ट कर सको कि ये सॉल्व हो जाए इसकी मदद से। चौथा, तीसरा हो सकता है कि सब्सटीट्यूशन कर सको आप, एक्स को कुछ चीज़ से सब्सटीट्यूट कर दो और फिर इसको सॉल्व करो, सिंप्लीफाई हो जाए। तो ये तीन चार तरीके होते हैं। तो इस क्वेश्चन को आप दो तरीके से बना सकते हो। इसमें ये वाला लगेगा इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स, जिसमें आप डायरेक्टली भी लगा सकते हो, जिसमें आप इस वाले एक्सप्रेशन को u बोल दो और यहाँ इंटू वन तो है ही, उसको v बोल दो और आप v को इंटीग्रेट करोगे, u को डिफ्रेंशिएट करोगे, है ना, तो आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। या इसका दूसरा तरीका हो सकता है कि करेंगे u into we का इंटीग्रेशन ही, लेकिन पहले एक सब्सटीट्यूशन करेंगे, और वो सब्सटीट्यूशन आप लोगों को दिख रहा है कि क्या करेंगे, x बराबर बोलेंगे a tan theta, ठीक है ना। तो इससे अपने को एक फ़ायदा होगा, क्या हो जाएगा ये a square plus a square tan square theta, a square common आएगा, one plus tan square theta यानी सेक स्क्वायर थीटा यानी सेक थीटा, यानी ये इंटीग्रेशन क्या बन जाएगा, integration of sec theta a sec theta, और डी ऑफ एक्स क्या हो जाएगा, d of a tan theta यानी इंटू ए टैन थीटा का डिफ्रेंसिएशन क्या होता है, सेक स्क्वायर थीटा, ये हो जाएगा d of sec square theta, ठीक है ना। तो इंटीग्रेशन आई बेसिकली क्या हो गया है, a square integration of sec of cube theta d theta. तो इसको इंटीग्रेट करना है। अब इसको इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स करेंगे, इसमें इसी फॉर्म में इसको रहने देते हैं, sec theta into sec square theta d theta, और आपका यहाँ मैं आई बाई ए स्क्वायर कर दूँ, ठीक है। तो ये मैं लिखता हूँ sec theta into sec square theta d theta. तो ये मेरा जो है वो v बनेगा जिसको मैं इंटीग्रेट करूँगा, और ये u है जिसको मैं डिफ्रेंशिएट करूँगा। तो इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स का फार्मूला क्या होता है, अगले पन्ने में इसको कर लेते हैं बच्चों।
और आपको मालूम है कि u इंटू we का integration का फॉर्मूला क्या होता है बाई पार्ट्स में, u इंटू we का integration, फिर माइनस ऑफ, अब u को एक बार डिफ्रेंशिएट करेंगे और v को इंटीग्रेट करेंगे और फिर जो एक्सप्रेशन आएगा प्रोडक्ट में उस पूरे का integration, ठीक है। यही होता है integration बाय पार्ट्स। तो इसमें देखिए इसको u मानेंगे जिसको डिफ्रेंशिएट किया जाएगा अगले स्टेप में, और ये आपका बनेगा v जिसको इंटीग्रेट करेंगे। तो देखिए क्या आ जाएगा, सिंपली आपका आ जाएगा, देखिए i by a square is equals to sec theta, पहले टर्म में ऐसे ही रहेगा, sec square theta d theta का integration आपको पता है क्या होता है, tan theta, है ना, और माइनस you dash यानी सेक थीटा को डिफ्रेंशिएट करना है तो ये होगा सेक थीटा tan theta, और सेक स्क्वायर थीटा को इंटीग्रेट करना है तो ये हो जाएगा tan theta d theta और इसका अगेन integration, ठीक है। तो ये वाला पोर्शन तो आपका निकल के आ गया है। इसको देखिए क्या लिख सकते हो आप, sec theta into tan square theta जो बन जाएगा sec theta into sec square theta minus one, ठीक है। और ये देखिए क्या बन जाएगा, minus integration of sec of cube theta d theta plus integration of sec theta d theta, ठीक है। और ये वाली चीज़ आपको पता है क्या है, ये क्या है, आई बाई ए स्क्वायर है, यही वाली चीज़ आपकी क्या है, आई बाई ए स्क्वायर है। तो इसको आप इधर ले आइए तो ये क्या बन जाएगा, twice of I by a square is equals to sec theta tan theta, और ये क्या है integration ऑफ सेक थीटा जो आपको पता होना चाहिए क्या होता है, ये होगा ln of integration a mod tan theta plus sec theta. तो ये होगा आंसर। अब आप पुट कर दीजिए थीटा की वैल्यू और ए स्क्वायर को उधर भेज दीजिए, टू को डिवाइड कर दीजिए, आंसर आ जाएगा। चलिए इसको फटाफट निकाल लेते हैं। तो सेक थीटा क्या होगा, root under one plus tan square theta, ये ए टेन थीटा था तो ये हो जाएगा root under a square plus x square upon a, ठीक है। तो आप फटाफट वैल्यू पुट कर दीजिए आप, तो आ जाएगा फटाफट आंसर भी। Twice of I by a square बराबर टेन थीटा के बदले आप लिख सकते हो एक्स बाई ए, ठीक है। सेक थीटा के बदले आप लिख सकते हो root under a square plus x square by a plus ln of tan theta के बदले आप लिख दो x by a plus sec theta के बदले आप लिख दो root under a square plus x square by a plus c.
ए स्क्वायर को मल्टीप्लाई कर दो, टू से डिवाइड कर दो, तो integration की वैल्यू आ गई x by two root under a square plus x square. ये ए स्क्वायर यहाँ से कट जाएगा, plus a square by two ln of x plus root under a square plus x square minus ln of a होगा जो एक कांस्टेंट है वो सी के साथ मर्ज कर दीजिए, तो सी प्राइम बोल दे रहा हूँ, तो ये होगा integration बच्चों, तो यही होगा आंसर बच्चों, ठीक है। तो सिंपल सा ही क्वेश्चन था, अगर आपको सिंपली इसको स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ाते रहो तो आंसर आ जाता है। आज के लिए इतना ही बच्चों, thank you.